नमस्कार, आप देख रहे हैं money guru, मैं हूँ स्वाति रायना। अच्छी एजुकेशन के लिए अच्छे पैसों की जरूरत होती है और जैसा आजकल का माहौल है, छोटा मोटा कोर्स करने के लिए भी लोन लेने की नौबत आ जाती है। ऐसे में अगर लोन रिजेक्ट हो जाए तो अच्छी पढ़ाई का सपना बिखर जाता है। तो आखिर क्यों educational loan में इतनी दिक्कतें आती हैं? ऐसा क्या करें कि educational loan reject ना हो और आप कैसे तैयारी करें कि लोन को सही वक्त पर आप चुका भी सकें? और इन्हीं बातों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जाने माने फाइनेंशियल प्लानर हर्ष रुंगटा। हर्ष जी, बहुत स्वागत है आपका money guru में। कैसे हैं आप?
एकदम ठीक हूँ Swati, it's a real pleasure to be here.
All right sir, क्योंकि आज का टॉपिक इंपॉर्टेंट जितना बच्चों के लिए है उतना इंपॉर्टेंट के पेरेंट्स के लिए भी है, क्योंकि बच्चे अपनी मनपसंद की जो पढ़ाई करना चाहते हैं उसके लिए पेरेंट्स को educational loan लेने की जरूरत पड़ती है। और इनफैक्ट कई पेरेंट्स का हमारे पास कॉल भी आया और उन्होंने जानना भी चाहा कि हम educational loan लेने की कोशिश तो करते हैं लेकिन मिलता नहीं है, बहुत परेशानी होती है। तो इसलिए मैं इनफैक्ट सबसे पहले यही जानना चाहती हूँ कि educational loan लेने में रिस्क कौन से इन्वॉल्व होते हैं?
सी, अगर आ, हम देखें कि अगर एक बैंक की नज़र से educational loan को देखें एक बार, आ, तो अगर आप देखिए, जब आप एजुके कोई और दूसरा लोन जब लेते हैं, होम लोन लेते हैं, कार लोन लेते हैं, सिर्फ उन्हीं लोगों को लोन मिलता है जो ऑलरेडी पैसा कमा रहे होते हैं और उस कमाई में से वो लोन चुकाएँगे बैंक को। तो जो बैंक की एबिलिटी होती है जज करने का कि कौन सा ग्राहक लोन चुका पाएगा, कौन सा नहीं चुका पाएगा, वो एक काफ़ी कारगर एबिलिटी होती है। educational loan एक ऐसा लोन है जिससे कमाने की क्षमता बढ़ती है। वो स्टूडेंट वो कोर्स करेगा, उसके कमाने की कैपेसिटी बढ़ेगी, उस कैपेसिटी जब वो क्रिएट होगी उसमें से वो लोन चूकेगा।
हम्म।
अब कोई भी कारण से कमाने की जो ये कैपेसिटी है अगर ये नहीं बनती है, यानी कि सपोज वो स्टूडेंट वो कोर्स कंप्लीट नहीं कर पाता, या अगर वो कंप्लीट कर भी लेता है तो भी उसे अनुकूल जॉब नहीं मिलता, अनुकूल नौकरी नहीं मिलती या बिल्कुल ही नहीं मिलती नौकरी, या अगर वो ग्रेजुएट कोर्स के लिए उसने लोन लिया है और उसे और पढ़ाई करनी है तो वो नौकरी ढूंढ ही नहीं रहा है।
okay. जी।
या कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट जो है वो ओवरसीज चले जाते हैं लोन लेके और फिर उसे वापस भारत नहीं आना है तो लोन न चुकाने की जो चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं।
ऑल राइट।
यानी educational loan अगर हम बैंक की दृष्टि से देखें तो काफी रिस्की होता है। चांस ऑफ रीपेमेंट, रीपेमेंट न होने के जो चांसेस हैं काफी हाई होते हैं। और ये हमने पब्लिक सेक्टर बैंक्स के जो educational loan portfolio है इसमें ये देखा भी है कि काफी उनके जो हैं डिफॉल्ट्स हैं, इन्हीं सब कारणों के वजह से ये डिफॉल्ट्स हैं।
जी। हम्म।
ऑन दी अदर हैंड अगर हम स्टूडेंट्स की तरफ से देखें तो दुनिया में अगर कोई भी रिकग्नाइज्ड एजुकेशन कोर्स है तो वो एक बार अगर उसमें एडमिशन मिल जाता है तो उसके बाद सिर्फ पैसे के लिए वो कोर्स नहीं कर पाए, ऐसा नहीं होना चाहिए।
All right
इसका अरेंजमेंट जो होता है सरकार करती है इस रिस्क के गारंटी देकर।
all right
तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज है।
और तो जैसा आपने बताया कि बैंक के अगर हम व्यू पॉइंट से देखें तो वो उनके लिए काफ़ी रिस्कियर होता है ड्यू टू मेनी फैक्टर्स जो कि आपने बताए हैं। और स्टूडेंट्स के लिए भी इनफैक्ट जो educational loan उन्हें लेना है बाद में वो कैसे चुकाएँगे उस पर भी बैंक्स जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान भी रहते हैं। इनफैक्ट लेकिन रिस्क की तो हमने बात कही है, लेकिन मुश्किल क्यों है? मुश्किल कई एस्पेक्ट डिफिकल्ट इसलिए भी क्योंकि जो बाकी हम लोन्स लेते हैं उसमें बहुत जल्दी से मिल जाते हैं। educational loan जब लेने के लिए जाते हैं तो कई तरह के सवाल भी किए जाते हैं। और क्या कौन से बैंक्स हैं, क्योंकि कहा जाता है कि सरकारी बैंक, अगर educational loan लेना है सरकारी बैंक से जाके लीजिए, यहाँ से मत लीजिए, वहां से लीजिए। आखिरकार इतने सारे पैरामीटर्स क्यों बनाए गए हैं इसके लिए?
तो जैसे मैंने कहा कि रिस्की लोन्स हैं, इसलिए जो प्राइवेट सेक्टर है वो तो तीन टाइप के लेंडर्स हैं इसमें। एक जो रेगुलर educational लोन्स के लिए पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं वो अप टू फोर लैक्स बिना कोलैटरल सिक्योरिटी के, बिना इनकम के प्रूफ के वो लोन्स देंगे इंडियन कोर्सेज के लिए।
Okay.
तो अप टू फोर लैक्स के लिए इतनी प्रॉब्लम, इतनी दिक्कत नहीं आती जब तक कि कोर्स रिकग्नाइज्ड हो। मोमेंट आपका लोन चार लाख से ज़्यादा हो गया या आपका कोर्स रिकग्नाइज्ड नहीं है तो फिर दिक्कत आती, क्योंकि फिर बैंकें देखती हैं कि आपके पेरेंट्स पैसे कमा रहे हैं क्या, वो चुका पाएंगे क्या अगर आप नहीं चुका पाए तो। और साढ़े सात लाख रुपए से ज़्यादा का अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो फिर कोलैटरल सिक्योरिटी देनी होती है, कोई एग्जिस्टिंग हाउस है जो पेरेंट्स जिस घर में रह रहे हैं या और कोई collateral security normally banks insist करते हैं।
जी।
तो इसमें स्टूडेंट्स जो नहीं दे पाते हैं वो फिर, या जिनके पेरेंट्स की इनकम आय नहीं होती वो फिर पीछे रह जाते हैं, उनको लोन जल्दी से नहीं मिलता। दूसरी तरफ ऐसे अच्छे कोर्सेज में अगर स्टूडेंट जा रहे हैं जहाँ पे नौकरी मिलने के चांसेस हाई हैं, तो ये जो अभी नई स्पेशलाइज्ड लेंडर्स आए हैं जैसे क्रेडिलिया, क्रेडिला फाइनेंशियल सर्विसेज है, अवांस, ये जो दीवान हाउसिंग वालों की सर्विस है, ये लोग इनको बिना कोलैटरल सिक्योरिटी के भी लोन दे पाते हैं और ये एक मतलब बहुत अच्छी नई सुविधा हुई है।
जी। All right all right सर, इनफैक्ट क्योंकि लोन कैसे मिलेगा इस पर हमने चर्चा शुरू कर दी है। आपने कहा कि चार लाख तक का जो education loan है वो आसानी से मिल जाता है, लेकिन जब साढ़े सात लाख के ऊपर चला जाता है तो जो कोलैटरल सिक्योरिटी, जिसमें आपने बताया कि जो प्रॉपर्टी के प्रॉपर्टी वगैरह है उसके अगेंस्ट आप ले सकते हैं, और इसके परसेंटेज में जी कोई चेंज होता है? आ, मतलब अगर आप लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी ले रहे हैं वहां पर जो इंटरेस्ट है वो क्या बदल जाता है?
तो अगर आप ये रेगुलर educational loan लें तो ये करीबन आज की तारीख में ग्यारह, साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास मिल रहा है। यही चीज अगर आपके पास अच्छी प्रॉपर्टी है और इनकम पेरेंट्स की अच्छी है जिससे वो loan against property, regular loan against property ले सकते हैं, तो आज एक रेगुलर लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी आपको 10 मैक्सिमम सवा दस परसेंट में, अगर आपकी इनकम अच्छी है और प्रॉपर्टी अच्छी है तो दस सवा दस परसेंट में एक रेगुलर लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी मिल सकती है। कोई भी बैंक्स इसमें बहुत एक्टिव हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी बहुत एक्टिव हैं।
Okay,
तो ये अगर आपने लोन ले लिया और इसका इस्तेमाल, बैंक से लिए हुए लोन का इस्तेमाल अगर आपने एजुकेशन के लिए किया तो आपको इनकम टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा। आपको सिर्फ दिखाना है कि ये लोन जो मैंने लिया है लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी बैंक से, वो मैंने एजुकेशन के लिए यूज किया है।
okay,
अगर वो आप दिखा पाएंगे तो उस पर आपको इनकम टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा और रेट भी कम मिलेगी।
okay,
रेगुलर educational loan आप लेंगे तो रेट ज़्यादा मिलेगी।
all right. In fact उन परिवारों के लिए हर्ष जी जो कि जो अपने बच्चों को पढ़ाना तो ज़रूर चाहते हैं, educational loan लेना चाहते हैं, क्या उसके लिए कोई क्राइटेरिया है कि जो इनकम है फैमिली में से आपके पेरेंट्स की इनकम है वो यहाँ तक इतने एलिजिबिलिटी उसको क्रॉस करना चाहिए, अदरवाइज आपको educational loan नहीं मिलेगा, जैसा कि हम बाकी नॉर्मल लोन्स में भी देखते हैं?
आ, नहीं, आई थिंक बैंक्स इसके बारे में काफ़ी फ्लेक्सिबल हैं, दोनों ही स्कीम्स में फ्लेक्सिबल हैं। आ, चाहे वो, चूंकि मैंने कहा ना, और इसीलिए रिस्की है। आ, अगर आपकी पर्टिकुलर साढ़े सात लाख के ऊपर अगर लोन लेना है तो कुछ तो इनकम होनी चाहिए, लेकिन इतनी इनकम बहुत कम पेरेंट्स की होंगी जो कि अपनी इनकम से वो स्टूडेंट्स का educational loan चुका सके।
Okay, all right,
जो नॉर्मली प्राय प्राय जो educational loan का रिक्वायरमेंट है और उसका जो ईएमआई बनेगा वो इतना हाई होता है कि वो आपकी एक पेरेंट की, नॉर्मल पेरेंट की आय में से उसको चुकाना बिना स्टूडेंट के एडिशनल आय के जो उसको होगी कोर्स के बाद, थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए आय देखी जाती है, लेकिन वो क्राइटेरिया नहीं है कि इससे कम आय होगी तो educational loan नहीं मिलेगा। अगर एक रीजनेबल आय है आपकी तो पेरेंट्स को गारंटर तो बनाते ही हैं और उसके बेसिस पे आपको लोन मिल जाता है।
hmm, ऑल राइट. इनफैक्ट अब हम थोड़ा प्रोसेस की तरफ से आते हैं। थोड़ा आपने ब्रीफली बताया भी कि कहाँ कहाँ से ले सकते हैं आप educational loan और कोशिश कहाँ से की जा सकती है, uh, क्योंकि कई पेरेंट्स बैंक में जाते हैं to due to many factor जो अभी आपने बताया कि क्यों बैंक्स एक्चुअली रिस्कियर मानते हैं educational loan देना।
लेकिन यहाँ पर महँगा भी तो होता होगा क्योंकि पेरेंट्स के माइंड में ये होगा कि ज़्यादा महँगा educational loan हमें ना मिले। तो कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं क्या जहाँ पर ज़्यादा महँगा भी ना मिले और बाद में कुछ परेशानी भी ना हो educational loan में?
नहीं, educational loans सस्ता तो मतलब डिफ़िकल्ट है, क्योंकि जैसे मैंने कहा रिस्क ज़्यादा है तो ऑब्वियसली उस रिस्क को कवर करने के लिए कॉस्ट हाई होगा। तो क्लियरली अगर आप regular education loans public sector bank से ले रहे हैं तो रफली ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट तक का आपको कॉस्ट पड़ता है। गर्ल चिल्ड्रन के, गर्ल स्टूडेंट्स के लिए कम होता है, कोई पर्टिकुलर कोर्स के लिए कम होता है। रफली ये कॉस्ट आप एक ध्यान में रख सकते हैं। अगर आप स्पेशलाइज्ड एजेंसीज के पास जाते हैं, जैसे क्रेडिला हुई, अवांस हुआ, तो वो उससे महँगा है लेकिन मिल जाता है। I think education loans में कॉस्ट के अलावा मिलना, अवेलेबिलिटी, लोन मिलना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि उससे लाइफ चेंज हो जाती है।
हम्म।
तो इसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा कॉस्ट देना I don't think लोग माइंड करते हैं, अवेलेबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है।
ऑल राइट, इनफैक्ट हम दिखा भी रहे हैं कि कुछ बैंक्स के educational loans जो हैं वहाँ पर कितने अमाउंट तक का आप अगर आप educational loan लेते हैं तो कितना रेट के हिसाब से। इनफैक्ट हम बेस रेट के बारे में जी आपसे जानना चाहेंगे, जो इसके कुछ ब्रेकअप्स हैं कि आप एजुकेशन जब लोन लेते हैं उसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स आते हैं, तो उसके हिसाब से बेस रेट और जो परसेंटेज है वो कैसे डिटरमिन होता है?
खैर अब बेस रेट से नहीं हो रहा है, अब तो marginal cost of lending MCLR से बेस रेट छः महीने पहले का फिगर है।
जी, जी, यस,
अब तो एक अप्रैल से मार्जिनल कॉस्ट ऑफ लेंडिंग से हो रहा है। तो टिपिकली जैसे अगर हम स्टेट बैंक की बात करें तो टिपिकली स्टेट बैंक का टू परसेंट अबव एमसीएलआर है और वो पर्टिकुलर अवधि का एमसीएलआर 9.10 है, तो टू परसेंट अबव है तो 11.10 परसेंट हो गया। आ, कोई सो रफली जैसे मैंने कहा रफली 11 टू eleven and half percent cost पड़ता है, डिपेंडिंग उस बैंक का एमसीएलआर कितना है, कौन सी अवधि का एमसीएलआर यूज होता है और उस पे मार्जिन कितनी है।
राइट, हम्म।